Hello students, how are you? H D F C Bank ने आज अपने क्वार्टरली रिजल्ट प्रेजेंट किए। Ten thousand four hundred forty three crore का नेट प्रॉफिट सबमिट किया। लास्ट क्वार्टर में भी it was ten thousand five hundred ninety one, almost one hundred fifty crore का कम प्रॉफिट है, बट उन्होंने दस हज़ार करोड़ से ऊपर का क्वार्टरली प्रॉफिट सबमिट किया। ये भी अपने आप में एक बड़ी बात है। और मार्च दो हज़ार बाईस ईयर एंडिंग का जो नेट प्रॉफिट है that reach to thirty eight thousand fifty three. This is the first time in one year the H D F C Bank has logged thirty eight thousand fifty three crore in one year. अगर मैं दो हज़ार ग्यारह की बात करूं तो दो हज़ार ग्यारह में जो नेट प्रॉफिट एक साल में H D F C Bank का हुआ करता था that was three thousand nine hundred ninety two crore. चार हजार करोड़ एक साल में प्रॉफिट बनाने वाली कंपनी ग्यारह साल पहले, आज एक साल में वो thirty eight thousand fifty three crore का प्रॉफिट प्रेजेंट कर रही है। That is a one of the record one year profit which the H D F C Bank has submitted. जब हम किसी फाइनेंस की बात करते हैं तो उसका कितना बड़ा प्रॉफिट है, कितना ऑपरेशनल मार्जिन्स हैं, उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि उसकी एसेट्स कैसी हैं। एसेट्स माने लोन बुक कैसी है, उसके अंदर नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कितना है और परफॉर्मिंग एसेट्स कितना है। तो वो भी जो नंबर्स हैं H D F C Bank ने वो एसेट्स क्वालिटी को इम्प्रूव ही किया है। जो ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं as a percentage of gross advances that reached on one point one seven percent और जो नेट नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है that has declined to zero point three two percent. इतना ही neat and clean balance sheet H D F C Bank ने प्रेजेंट की है। That is one of the one of the biggest achievement. आप अपनी सेल्स बढ़ा पा रहे हैं, अपने नेट प्रॉफिट्स बढ़ा रहे हैं और आपकी जो क्वालिटी ऑफ एसेट्स है that is also maintained and not is been dented by non performing assets. So overall देखा जाए तो H D F C Bank has performed well in this quarter. पिछले क्वार्टर से कुछ एक सौ पचास करोड़ ही प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट कम है। Otherwise overall very good results which are being submitted by this private bank of India और second largest bank of India.